Hello students, Khan learning class के प्लेटफॉर्म पर मैं अजरा खान आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बहुत बढ़िया से होंगे आप सब और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। अगर आप भी टेट और सी टेट एग्ज़ाम में बैठने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, क्योंकि आज इसमें आपको मिलने वाले हैं पर्यावरण से संबंधित थर्टी क्वेश्चन जो परीक्षा तिथि सैंपल पेपर 27 जनवरी 2023 का पेपर है। सीटेट परीक्षा में ये क्वेश्चन पूछे गए थे। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड को मिस ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज के वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है, सही कथनों की पहचान कीजिए। कथन ए है, सामाजिक व आर्थिक हाशियाकरण आपस में जुड़े हुए नहीं हैं। कथन बी है, सामाजिक व आर्थिक हाशियाकरण आपस में जुड़े हुए हैं। कथन सी, विकास परियोजनाओं के कारण लोगों का अस्थायी पुनः स्थानन प्रवसन कहलाता है। कथन डी, विकास परियोजनाओं के कारण लोगों का स्थायी पुनः स्थानन विस्थापन कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए है, ए और सी सही है। ऑप्शन नंबर बी, बी और सी सही है। ऑप्शन नंबर सी, ए और डी सही है। ऑप्शन नंबर डी, बी और डी सही है। सो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर डी मतलब बी और डी कथन सही है कि सामाजिक व आर्थिक हाशियाकरण आपस में जुड़े हुए हैं। ऑप्शन डी है, सॉरी कथन डी सही है। विकास परियोजनाओं के कारण लोगों का स्थायी पुनः स्थानन विस्थापन कहलाता है। So right answer option D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट बावड़ियों यानी सीढ़ीदार कुओं के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए है, ये मुख्यतः वर्षा रहित क्षेत्रों में ही दिखाई देते हैं। कथन बी, ये वर्षा के पानी के भंडारण और संरक्षण की पारंपरिक प्रणाली है। कथन सी, इनका उपयोग सामुदायिक संसाधन के रूप में किया जाता है। कथन डी, बावड़ियों में सीढ़ियां जमीन के नीचे कई मंजिल तक जाती हैं, परंतु किसी को भी सीढ़ियों द्वारा नीचे पानी तक जाने की अनुमति नहीं होती। तो इसमें सही कथन है ऑप्शन नंबर ए है, ए और सी सही है। ऑप्शन नंबर बी, ए और डी सही है। ऑप्शन नंबर सी, सी और डी सही है। Option number D, A, B और सी तीनों सही है। So right answer option D हो जाएगा कि ए, बी और डी तीनों कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट आपदा के बाद शरणार्थी यानी लोग अपने क्षेत्र को वापस लौटते हैं, यह है क्या है? डिस्प्लेसमेंट है, विस्थापन, ट्रांसफर है, स्थानांतरण है, रिप्राइट्रेशन है मतलब प्रत्यावर्तन है, या इमिग्रेशन है, अप्रवास है। So right answer option number C हो जाएगा कि प्रत्यावर्तन है, क्योंकि अपने क्षेत्र को वापस लौटना मतलब प्रत्यावर्तन होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दी गई पहेली हल कीजिए। पहेली दी गई है यहाँ पर, तो इसको हमें हल करना है। देखते हैं क्या है पहेली। पेड़ के तने में छेद बनाऊं, उसमें छिपे कीड़े में खाऊं, टुक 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 करता जाता हूँ, बोलो क्या कहलाता हूँ। ऑप्शन ए है कठफोड़वा मतलब वुडपैकर, इंडियन रॉबिन यानी कलचिड़ी, सनबर्ड यानी शकरखोरा या डव यानी फाख्ता। सो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा कठफोड़वा। मतलब दी गई पहेली में दर्शाई गई सभी विशेषताएं किस पक्षी की हैं जिसे कठफोड़वा मतलब वुडपैकर कहते हैं। So option D sorry A इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is that Bihar में मधुमक्खी पालन के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। कथन ए है, मधुमक्खी पालन आरंभ करने का सर्वोत्तम समय अप्रैल से जून है। कथन बी, प्रत्येक मधुमक्खी के छत्ते में एक रानी मक्खी होती है जो अंडे देती है। कथन सी, छत्ते में केवल कुछ नर मक्खी होते हैं, ये श्रमिक के रूप में विशेष भूमिका निभाते हैं और छत्ता भी बनाते हैं। कथन डी, मादा मधुमक्खियां फूलों के चारों ओर रस के लिए नाचती हैं, ये फूलों से रस एकत्र करके शहद बनाती हैं। सो इनमें सही कथन क्या है? कथन ए है ए, बी और सी, ऑप्शन बी, बी और बी, सी और डी सही है। ऑप्शन सी है केवल बी और डी सही है। ऑप्शन डी केवल ए और सी सही है। So right answer option number, अब इसमें क्या हो जाएगा देखो, बिहार में मधुमक्खी पालन के बारे में दिए गए कथन निम्न है, तो ये कथन सभी जो है वो सही है। सो इसमें इस पर्टिकुलर कोई आंसर ऐसा नहीं हो सकता, तो इसमें ऑप्शन सभी सही माने जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन is that Maharashtra में गन्ने के खेतों वाले एक गांव में मुकदमा, मुकादम सॉरी मुकादम की क्या भूमिका है? महाराष्ट्र में गन्ने के खेतों वाले एक गांव में मुकादम की क्या भूमिका है? देखते हैं, वे एक एजेंट है जो विभिन्न सिंचाई की सुविधाओं को उपलब्ध कराता है। ऑप्शन नंबर बी है, वे एक एजेंट है जो परिवारों को राशन बांटता है। ऑप्शन सी, वह एक एजेंट है जो आधुनिक कृषि सुविधाओं के प्रयोग को प्रोत्साहित करता है। ऑप्शन डी है, वह एक एजेंट है जो धन उधार पर देता है तथा प्रत्येक परिवार द्वारा लिए गए ऋण का विवरण देता है। सो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट खाद्य पदार्थ में प्रोटीन की जांच के समय खाद्य पदार्थ बैंगनी रंग का हो जाता है क्योंकि कॉपर सल्फेट लाल रंग का होता है तथा पेप्टाइड बंध के साथ अभिक्रिया के कारण बैंगनी रंग बनता है। ऑप्शन बी, अभिकर्मक मैथिल ऑरेंज पीले रंग का है तथा उसका रंग बदलकर बैंगनी आसानी से हो जाता है। ऑप्शन सी, खाद्य पदार्थ में पेप्टाइड बंध की उपस्थिति होती है। ऑप्शन डी, खाद्य पदार्थ में ओ पेप्टाइड बंध की उपस्थिति होती है। So right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट रामू कमजोर मांसपेशियों तथा कार्य करने के लिए बहुत कम ऊर्जा की शिकायत करता है, उससे अभाव हो सकता है। मतलब कमजोर मांसपेशियों तथा कार्य करने के लिए बहुत कम ऊर्जा उसके पास होती है तो उस, उसे अभाव हो सकता है विटामिन डी का, विटामिन ए का, विटामिन सी का या विटामिन बी का, सॉरी बी वन का। So right answer option number D हो जाएगा कि उसमें विटामिन बी की, बी वन की कमी है, मतलब उसकी वो शिकायत रहती है उसे, तो इसलिए वो अपने ज़्यादा ऊर्जा कामों में नहीं लगा पाता है। Next question is that Pochampally हमारे देश की, मतलब हमारे देश, देश ही, हमारे ही देश के, पोचमपल्ली हमारे ही देश के एक राज्य का जिला है। यह जिला अपनी सुंदर चमकीली रंग बिरंगी साड़ियों और विशेष प्रकार की बुनाई के लिए प्रसिद्ध है। यह जिला किस राज्य का भाग था? ऑप्शन ए है Karnataka, option B Andhra Pradesh, option C Tamil Nadu, option D Telangana. So right answer हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी तेलंगाना का राज्य का भाग था। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट निम्नलिखित में से हमारे देश के पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्रों के युगल को चुनिए। असम और राजस्थान, जहाँ सबसे ज़्यादा पेट्रोलियम उत्पादन होता है। बिहार और बॉम्बे हाई, ऑप्शन सी गुजरात और तमिलनाडु, ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल और बॉम्बे हाई। सो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा असम और Rajasthan. Next question is that, next question है पास पड़ोस के वातावरण में बदलाव के कारण छोटी छोटी समस्याओं से पार पाने के लिए जब कोई जीव अपने शरीर में छोटे बदलाव करता है तो यह कहलाता है। ऑप्शन ए पर्यानुकूलन, ऑप्शन बी अनुकूलन, ऑप्शन सी अभिग्रहण, ऑप्शन डी समायोजन। So right answer option A हो जाएगा पर्यानुकूलन। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री लहरों से होने वाला अपरदन एवं निक्षेपण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री लहरों से होने वाला अपरदन एवं निक्षेपण नहीं है? ऑप्शन ए मेहराब, ऑप्शन बी खड़ी चट्टान, ऑप्शन सी ढेर, ऑप्शन डी लोएस यानी पवनोड़ मृत्तिका। So right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट वायुमंडल के इस परत में उल्का पिंड जल जाते हैं। ऑप्शन ए बाह्य वायुमंडल, ऑप्शन बी मध्यमंडल, ऑप्शन सी समताप मंडल, ऑप्शन डी बहिर्मंडल। So right answer option B हो जाएगा कि वायुमंडल के इस परत में उल्का पिंड जल जाते हैं, तो वो कौन सा है? तो वो है बहिर्मंडल, सॉरी मध्य मंडल है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट यदि चंद्रमा का परिक्रमा पथ घटना शुरू हो जाए तो क्या होगा? ऑप्शन ए है चंद्रमा एक बृहत गुरुत्वीय बल प्रयोग में लाएगा, ऑप्शन बी निम्न ज्वार भाटा उच्च बन जाएगा और उच्च ज्वार भाटा निम्न बन जाएगा, ऑप्शन सी यह एक निम्न ज्वारीय उभार पैदा करेगा, ऑप्शन डी निम्न ज्वार भाटे पैदा होंगे। So right answer option number A हो जाएगा, चंद्रमा एक बृहत गुरुत्वीय बल प्रयोग में लाएगा।
सो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि चंद्रमा एक बृहत गुरुत्वीय बल प्रयोग में लाएगा। Next question is that Ladakh में स्थित पृथ्वी की सबसे ठंडी बसी जगह हुई, यानी जगह का नाम क्या है? मतलब सबसे ठंडी बसी हुई जगह का नाम क्या है जो लद्दाख में स्थित है, वो पृथ्वी की सबसे ठंडी बसी जगह है। ऑप्शन ए है Dras, option B Kargil, sorry Kargil, option C Gangri, option D Karakoram. So right answer option A Ladakh, option A जो है द्रास, ये सबसे पृथ्वी की ठंडी जगह है, ठीक है। सो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट एक पर्यावरण अध्यापक अपने विद्यार्थियों को समझाता है कि सांप के कान नहीं होते, इसलिए वे सपेरे की बीन नहीं सुन सकता है। निम्नलिखित में से कौन से कथन प्रक्रिया कौशल की व्याख्या करते हैं? कथन ए है पर्यावरण के बारे में अस्वाभाविक सॉरी स्वाभाविक जिज्ञासा की अभिव्यक्ति, ऑप्शन बी कार्य और कारण संबंध की स्थापना, ऑप्शन सी जीव विविधता के प्रति सराहना की अभिव्यक्ति, ऑप्शन डी अवलोकन के आधार पर सामान्यीकरण करना। सो राइट आंसर ऑप्शन देखते हैं पहले। ऑप्शन ए बी और डी सही है, ऑप्शन बी ए और बी सही है, ऑप्शन सी बी और सी सही है, ऑप्शन डी सी और डी सही है। सो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि एक पर्यावरण अध्यापक अपने विद्यार्थियों को समझाता है कि सांप के कान नहीं होते, इसलिए वे सपेरे की बीन नहीं सुन सकता। अवलोकन का अर्थ है निरीक्षण करना, परीक्षण करना तथा ध्यान से देखना। सो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट खाद्य पदार्थों के खराब हो जाने के प्रकरण को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी क्रियाकलाप या चर्चा कक्षा में शिक्षक को करानी चाहिए? देखते हैं। कथन ऑप्शन ए है घर पर भोजन बनाने का अवलोकन करना, अधिकतम मात्रा में चीज़ों को खरीदना, ऑप्शन सी चिप्स पैकेट को फ्रीजर में रखना, ऑप्शन डी किसी भी पदार्थ को खरीदने में या खरीदने से पहले उसकी समाप्ति की तिथि जांच लेना, मतलब एक्सपायरी डेट देख लेना, मैन्युफैक्चर डेट देख लेना। So right answer option number D हो जाएगा कि किसी भी पदार्थ को खरीदने से पहले उसकी समाप्ति डेट मतलब expiry date before buying any commodity देख लेनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट निम्नलिखित में से किस योजना से सक्रिय अधिगम पहचाना जाता है? ऑप्शन ए स्वपठन, समस्या समाधान और परिचर्चा, ऑप्शन बी उपलब्धि परीक्षण, ऑप्शन सी श्यामपट्ट से नोट लिखना, ऑप्शन डी संरचित अधिगम अनुभव देना। So right answer option number A हो जाएगा Next question is that जब विद्यार्थियों को उनकी अपनी गति से सीखने की स्वतंत्रता दी जाती है तब अधिगम का यह उपागम कहलाता है। ऑप्शन ए सहयोगात्मक अधिगम, ऑप्शन बी अनुकूली अधिगम, ऑप्शन सी सक्रिय अधिगम, ऑप्शन डी निष्क्रिय अधिगम। So right answer option number C हो जाएगा कि सक्रिय अधिगम। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को आवास के बारे में सिखाते समय निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति अन्वेषण को प्रोत्साहित करेगी? ऑप्शन ए है विद्यार्थियों से ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों के विभिन्न आवासों के चित्र एकत्र करने के लिए कहना। ऑप्शन बी विद्यार्थियों को विभिन्न पशुओं के आवासों के चित्र दिखाना। ऑप्शन सी विद्यार्थियों को विभिन्न पशुओं के आवासों पर डिजिटल प्रस्तुतिकरण दिखाना। ऑप्शन डी विद्यार्थियों को समुदाय में आवासों के भ्रमण के अपने अनुभवों का वर्णन करने को कहना। सो ऑप्शन नंबर क्या है क्वेश्चन, कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को आवास के बारे में सिखाते समय निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति उन्हें प्रोत्साहित करेगी? सो ऑप्शन नंबर डी जो है कि विद्यार्थियों को समुदाय में आवासों के भ्रमण के अपने अनुभवों का वर्णन करने को कहना कि उन्होंने जहाँ जहाँ भ्रमण किया है, आवासों का भ्रमण किया है, उसमें उनके अनुभव क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट प्राथमिक कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन शिक्षण हेतु निम्नलिखित में से क्या अनिवार्य है? कथन ए है, देखते हैं, सुसज्जित प्रयोगशाला, संसाधन कक्ष, स्थानीय संसाधन या आसानी से उपलब्ध सामग्री का उपयोग करने वाला प्रयोग। ऑप्शन ए है ए और बी सही है, ऑप्शन बी बी और सी सही है, ऑप्शन सी सी और डी सही है, ऑप्शन डी ए और डी सही है। So right answer option number C हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट प्रयोगों के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन सीखने में विद्यार्थियों के लिए क्या सबसे उपयुक्त हो सकता है? प्रत्येक बच्चे को गतिविधि करने, निरीक्षण करने, रिकॉर्ड करने और अपने अवलोकनों का अर्थ बनाने की अनुमति दें। ऑप्शन बी उन सभी उत्तरों को स्वीकार ना करें जो बच्चे अपनी भाषा में दे सकते हैं। ऑप्शन सी विद्यार्थियों को तथ्यों और सिद्धांतों सहित प्रयोगों के सभी चरणों को याद रखने की अनुमति दें। या ऑप्शन डी विद्यार्थियों को प्रयोग के परिणाम की परिभाषा लिखने की अनुमति दें। तो देखते हैं कि प्रयोगों के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन सीखने में विद्यार्थियों के लिए सबसे उपयुक्त हो सकता है। सो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि प्रयोगों के माध्यम से पर्यावरण अध्ययन सीखने में विद्यार्थियों को किसी गतिविधि में शामिल करना चाहिए तथा उनको अपनी गतिविधियों का स्वयं से निरीक्षण करते हुए रिकॉर्ड करने के लिए भी कहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज मतलब डॉक्यूमेंट्स एक निश्चित अवधि में बच्चे की उत्तरोत्तर अधिगम उपलब्धि का संचयी साक्ष्य है? ऑप्शन ए है आकलन सूचक अंकन पुस्तिका, ऑप्शन बी वार्षिक आकलन अभिलेख पंजिका, ऑप्शन सी है portfolio, option D report card. तो पोर्टफोलियो वह दस्तावेज है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा कि जो एक निश्चित अवधि में बच्चे की उत्तरोत्तर अधिगम उपलब्धि का संचयी साक्ष्य है। यह एक प्रकार की फाइल होती है जिसमें किसी व्यक्ति या बालक के जीवन के सभी क्षेत्रों की क्रमबद्ध जानकारी एकत्रित करके रखा जाता है, अर्थात किसी बालक की क्या उपलब्धियां हैं तथा क्या कमियां हैं, इन सभी की जानकारी पोर्टफोलियो में संचित रहती है। Next option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण का विद्यार्थी केंद्रित प्रक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? लेक्चर मेथड, व्याख्यान विधि, डिक्टेशन यानी श्रुतलेखन, लेक्चर एंड डिक्टेशन, व्याख्यान और श्रुतलेख, या ऑप्शन डी प्रोजेक्ट मेथड, प्रयोजन विधि। So right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is that Indira को यह समझने में कठिनाई हो रही है कि सांप के काटने की दवाई सांप के जहर से ही बनती है। इंदिरा के शिक्षक को निम्नलिखित में से कौन सी विधि का प्रयोग करना चाहिए जिससे वह इसे बेहतर तरीके से समझ सके? कथन देख लेते हैं। सांप के काटने पर इलाज कैसे किया जाता है पर वार्ता के लिए डॉक्टर को आमंत्रित करें। सांप के जहर में दवाई कैसे बनाई जाती है ये समझाने के लिए सपेरे को आमंत्रित करें। कथन सी है, शिक्षक द्वारा इस प्रक्रिया की व्याख्या की जाए। ऑप्शन डी, सॉरी कथन डी, सांप के जहर की दवाई कैसे बनाई जाती है उस प्रक्रिया का वीडियो प्रस्तुतिकरण। ऑप्शन ए है ए और डी सही है, ऑप्शन बी बी और सी सही है, ऑप्शन सी ए और बी सही है, ऑप्शन डी बी और डी सही है। सो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि यदि इंदिरा को ये समझने में कठिनाई हो रही है कि सांप के काटने की दवाई सांप के जहर से ही बनती है तो उसके शिक्षक को चाहिए कि वे सांप के काटने पर इलाज कैसे किया जाता है, इस प्रकरण पर मतलब इस प्रकरण मतलब टॉपिक पर वार्ता के लिए डॉक्टर को आमंत्रित करें और सांप के जहर की दवाई कैसे बनती है उसी प्रक्रिया का वीडियो प्रस्तुत करें। नेक्स्ट क्वेश्चन is that एक पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका अनीता विद्यार्थियों के आकलन में उनके प्रदर्शन को दर्शाने के लिए प्रदर्श प्रतिशत का चयन करने के लाभ का वर्णन कर रही है। अनीता का कौन सा कथन सत्य है? क्वेश्चन समझिए कि एक पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका है अनीता, विद्यार्थियों के आकलन करने के लिए उनके प्रदर्शन को दर्शाने के लिए प्रतिशत का चयन करने के लाभ का वर्णन कर रही है। सो ऑप्शन ए कौन सा कथन है सही? ऑप्शन ए है, कथन देख लेते हैं पहले, निचली कक्षाओं के लिए प्रतिशत उपयुक्त है। ऑप्शन बी कौशलों के आकलन के लिए प्रतिशत का प्रयोग आसान है। ऑप्शन सी विद्यार्थियों की शक्तियों तथा कमजोरियों का वर्णन प्रतिशत से होता है। ऑप्शन डी प्रशासनिक उद्देश्य के लिए प्रतिशत का प्रयोग करने में एवं अर्थ निकालने में आसान है। सो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि प्रशासनिक उद्देश्य के लिए प्रतिशत का प्रयोग करने में एवं अर्थ निकालने में आसानी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन is that बच्चों के लिए खेलों वाले क्रियाकलापों की, मतलब जो एक्टिविटीज़ होती है खेल वाली, उनकी व्यवस्था की जाती है जिससे वे समाज के नियमों को समझें। ऑप्शन बी सक्रिय रहें तथा अपने सीखने की प्रक्रिया को बढ़ाएं। ऑप्शन सी लिंग संबंधी रूढ़िबद्ध धारणाओं को विकसित करें। ऑप्शन डी घर से बाहर बिना किसी रोक टोक के खेलें। So right answer option number B हो जाएगा कि सक्रिय रहें तथा अपने सीखने की प्रक्रिया को बढ़ाएं। So option B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट गतिविधि है, an activity is. Option A पाठ्यपुस्तक में दिए गए सिद्धांतों का पुष्टिकरण है। ऑप्शन बी एक खुला स्वतंत्र अन्वेषण है। ऑप्शन सी बच्चों को सीखने में सहायता करना है। ऑप्शन डी अवधारणाओं को प्रस्तुत करने का तरीका। So right answer option number B हो जाएगा कि गतिविधि का तात्पर्य उन सभी क्रियाओं से है जिनमें रहन सहन का, बच्चे के रहन, बच्चे का रहन सहन, आचरण, चाल ढाल, चेष्टा, क्रियाकलाप आदि सभी शामिल होते हैं। सो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट पर्यावरण अध्ययन किस प्रकार का विषय है जिसमें अन्य विषय समाहित हों? ऑप्शन बी विषयक, ऑप्शन सी अंतर विषयक, ऑप्शन डी अंतरा विषयक। So right answer option number C अंतर विषयक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तकों में सामग्री कैसी होनी चाहिए? छात्रों को लिखित जानकारी देना, प्रश्न करने एवं अन्वेषण के अवसर प्रदान करना, या रटने को हतोत्साहित करना, या परिभाषाओं तथा विस्तृत विवरण को से बचना। तो देखते हैं ऑप्शन कौन कौन से कथन सही हो सकते हैं। ए, बी और सी सही है, बी और सी सही है, ए, सी और डी सही है, या फिर बी, सी और डी सही है। सो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी के बी, सी और डी कथन सही है। थी हमारी थर्टी क्वेश्चंस की क्लास। आई होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड को मिस ना करें। Thanks for watching my video and see you again with the next video. Thank you so much once again.